बेटमा में कोरोना पाजिटिव मरीज का कवरेच कर घर लोट रहे पत्रकार सुनिल मुनिया के साथ देपालपूर एलजेम प्रतुल सिन्हा और तैसिलदार बजडंग बहदुर ने अबदर वेहार कर पिटाई का मामला सामने आया है कोरोना पाजिटिव मरीज का कवरेज कर घर से लोड रहे पत्रकार सुनिल मुनिया को बेटमा देपालपूर रोल पर रोग कर पूछा गया कि यहां क्यों घूम रहा है। यहां कवरेज क्लब में काफी नाराज्गी है। प्रेस क्लब अध्यक्स दिली व्यादो और उनाइटेट क्लब अध्यक्स परभू अग्रवाल हन्स राइधाकड करांती मंच देपालपूर अध्यक्स कलेक्टर मोहते को ग्यापन देते हुए। पत्रकारों के ख़लाब हो र हरत्याचार पर कारिवाही की मांग की है बेटमा से समवा देता की रिपोर्ट मेरा नाम सुनिल मुनिया है मैं न्यूजन नाइन इंडिया का रिपोर्टर हूँ बेटमा से और कल दिनांग तीन तारिक को बेटमा में पोजिट्व आये गए थे जिसका कवरेज करके मैं घर की और लोट रहा था तभी मेरे घर के सामने में रुखा तभी HDM साब के गाड़ी आई देपलबूर HDM परतुल सिना और बजरंग वादवर तेसिलदार इनके गाड़ी आई मेरे पास रुखी बोले कि यहां क्या कर रहा है में कवरेज करके घर कर लोट रहा हूँ तो उन्हें ने कहा कि को ने तू इसर प्रेश समूंग बोले कि पत्रकार है तोיק करे हैं उन्हें ने यह सका फिर मैंने ने मेरे ऑनको आई काड़ दिखा है बोले कि नकली फर्जी पत्रकार होती हूँ यूँ करके उन्हें ने जवान को नीचे उतरवाया और मेरे साथ मारपेट की और गाली गलोज भी की तेसिल रारवा एसडियम ने पता ही बेपालपूर तेसिल की जो बेटमा नगरपंचाय थे वहां रिपोर्टर सुनिल मुनिया जी एक अच्छे पत्रकार है और इनकी कहीं सामाजिक कारियों में भूमिकाय रहती है मगर अभी जो यहां के उच्चा धिकारी राजस्वस्री, SDM महोदय द्वारा जो उनके साथ व्यभार किया गया या मारपिट की गई है तो वह बहुत चिंता और निंदनी विशाई है क्योंकि पत्रकार एक देश का चोथा इस्थम्ब होने के साथ ही अपनी भूमिकाय नगर हित में समाज हित में सदेव देने के लिए तत्पर रहता है और इस प्रकार से मारपिट करना अशोबनी है हंसराज धाकर देपालपूर मेटमा में कोरोना वाजेटिव पाए गये हैं और उसमें हम सभी लोग प्रसासन का पुलिस का सयोग कर रहा है पत्कार लोग भी सभी दूर रात दिन अपनी जान जो खम में डाल करके खुम रहा है और जो भी कोरोना वाईरस है उनकी ख़बर प्रेस में पहुंचा करके आम लोगों जागरत करना है सावधान कर रहा है पत्कार पत्कार जो है प्रजादंद का चोथा इस्तम है और यह जंता को जागरूप करता है ऐसे में पत्कारों के साथ अगर कहीं भी अन्याय होता है मार्पीट होती है तो वो ठीक नहीं है यह रोखना चाहिए और प्रसासन को इसमें ध्यान देना चा आज पुलिस्थाने में पत्रकारों ने यही आवेदन दिया है यहां पर और आवेदन दे के जा रहा है मैं भी निवेदन करता हूं कि पत्रकारों के साथ अगर कोई अन्याई होता है तो उस उस पर पूरी कारवई की जाना चाहिए पेटमा में जो कल की घटना को देखते हैं में बढ़ा दुक हुआ कि देश के चोते स्तम और कल्मकार के साथ मेर के साथ े इसी घटना इटी और वो भी जिम्मेद आधीकारी दौरा ऐसे अधीकारी जो भी अधिकारी हो उसके ऊपर कड़ी काराही हो ताकि आने वाले हमारे मि अगर इस तरह का मामला प्रेशाशन जैसे वरिश अधिकारी ने किया है तो वाकई में दुर्भा के पूर्ण इस्तती है पूर देपालपुर प्रेस कलब और पत्रकार सांती इस घटना की निंदा करते हैं और प्रेशाशन से मांग करते हैं कि जल्दी ही इस पर काड़ी कर अ पत्रकारों के हितों की रक्षा की जाएं हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हमारा चैनल स्व 24 न्यूज हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भूलें